तो हम विभिन ग्रहों की यूतियों के बारे में बात कर रहे थे, जहांपर हमने कुछ यूतियों को कवर किया है, इस वीडियो में बात कर रहे हैं सनी और बुध की यूति के बारे में, सनी और बुध की यूति जब भी आपके चार्ट में किसी भी भाव में बने, तो ये पुद्ध है वो वाणी और टेलेंट का ग्रह है, इंटेलिजेंस का ग्रह है, जब उसके साथ सनी आते हैं, तो ऐसे में सनी आपको बहुत ही देख परक कर, सोच समझ कर, विवेकसिल तरीके से निर्णे लेने के लिए प्रेदित करेगा, आप हमेशा सूचराओं का संग्रेब बहुत ज्यादा रखेंगे, लेकिन उनमें से कौन सी बात आपको बोलनी है, कौन सी बात किसी को بتानी है, ये सब आप जब तक तैर नहीं करेंगे, तब तक आप अपनी बात को सामने रखेंगे नहीं, इसके इलावा हमेशा ऐसा जातक, जब उसकी बात की एहमेयत हो, तब भी बात बोलेगा, तो सनी और बुद्ध का जो यूती है, वो एक ऐसा यूती है, जो आपके बुद्ध से related कारियों में काफी अनुसासन लाता है, एक सरंचनात्मक द्रड़ता लाता है, आपके बोलने, सोचने समझने के तरीके में बहुत maturity लाता है, और बुद्ध है वो रा बोलने या कुछ भी गरन करने, ज्यान की रूप में, सूचना की रूप में कुछ भी गरन करने में काफी maturity आ जाती है, तो एक थोड़ा देरी होना भी संभावी था, जैसे किसी जातक का अगर ये यूती है तो हो सकता है, वो थोड़ा देर से बोलेगा, या कभी-कभी हम ऐ पोटी एज में थोड़ा सा बोलने में देरी कर सकता है, जातक कुछ बोलने में देरी हो सकती है, वो बहुत ज़्यदा सौचने समझने लग जाएगा, विसलेशन करने लग जाएगा, उसके बाद ही बोलेगा, साथ ही बोलते समय ये भह रहता है कि आपका जो वाक्य जो वो गलत ना निकल जाए वो आपका गलत अगर हो जाता है तो आपको नुकसान हो सकता है हो सकता है कि सामने वाले को गलत लग सकता है साथ इसाथ बुद्ध एक बिजनस को दरसाता हुआ ग्रहे है बुद्ध बिजनस से related है तो सनी जब भी साथ होगा बुद्ध के ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा आप अगर बिजनस करेंगे तो आपके बिजनस में अनुसासन आएगा आप अनुसासित रहेंगे हमेशा अपने बिजनस में आप अपने बिजनस से जुड़ेवे फैसले बहुत ही अच्छे तरीके से सौस समझ के लेंगे तो ये भी एक बहुत अच्छा इस यूती का प्रभाव है फिर सनी और बुद को हम अगर वैवाहिक जिवन या सेक्सोल लाइफ के इसाब से देखें तो ये उतना अच्छा इूती नहीं है सेक्सोल लाइफ के इसाब से जो हो सकता है कि सेक्सोल लाइफ में काफी एरुची पैदा कर सकता है या समलेंगिकता पैदा कर सकता है तो ये एक गे टाइप का इूती है जो आपको काफी परिशान करके रख सकता है तो किसी के भी सब्तम भाव में अगर ऐसा यूती बने तो वो विक्ति अपने जिवन साती से कभी भी सटिस्फाई नहीं रहेगा उसको वो फिलिंग्स आएंगी नी जो व्यास्तम में आने चाहे लेकिन सनी और बुद्ध का होना ये आपको बिजनस में बहुत अच्छे से ग पाएंगे साथ इसाथ कोई भी डिसीजन जब आप लेंगे अपने बिजनस से ब्रति तो वो बहुत सोचा समझा नया करने, कुछ बहुत ही डीप करने, बहुत ही डीप सोचने के बारे में ये यूति आपको ज्यादा प्रेरित कर सकती है। जैसे किसी के मालेजी अस्टम भाव में ये यूति बन रही हो तो उसको रिसर्च या अकल्ट में सफलता दे सकती है। बट सनी साथ है तो थोड़ा लेट सफलता मिलेगी। अगर किसी के लगन में ही ये यूति है तो हो सकता है वो जातक उतना ज्यादा सुन्दर नहीं दिखेगा जिस प्रकार से। अकेला बुद्ध होने पर जातक इतना एट्रेक्टिव दिखता हो सकता है किसी के पंचमभा में ये यूति है तो जातक सीखने में थोड़ा देरी करेगा लेकिन जब वो एक बार सीख लेगा किसी चीज को किसी बात को गरहन कर लेगा वो भूलेगा नहीं तो यहां आपको बुद्ध के लिए ज्यादा अच्छा है फिर आपको देरी नहीं होगी बुद्ध से रिलेटेड काम करने में या बुद्ध से रिलेटेड चीजों को गरहन करने में साथ ही आप यह जरूर देख लें कि आपका बुद्ध कौन कौन से भाओं का स्वामी है उन भाओं से सोचने समझने के मामले में और आप एक विसेस रूल को फोलो कर रहे हो एक विसेस परक्रिया को फोलो कर रहे हो आप उससे हट नहीं सकते आपको लगता है कि आप अगर उस परक्रिया को छोड़ देंगे उस इसाब से नहीं चलेंगे तो आपको काफी दिक्कत आजाएगी हो सकता है तो mostly इस यूति का जो प्रभाव है इस यूति के जो परिणाम है वो थोड़े लेट ही निकल के आते हैं सनी और बुद्ध का ये यूति आपको काफी अच्छे तोर पे प्रभावित करता है जियोन में आपको सुरुआत से ही प्रभावित करना सुरू कर देता है क्य पहती गहरा रहता है आपकी लाइफ पर और ये यूति आपको बहुत कुछ दे सकती है देने को लेकिन हमेशा ये बुद्ध से जुड़े वे कारियों में अनुसासन लेकर आएगा सनी वहां पर एक स्थिरता लेकर आएगा तो यहां जातक को कभी-कभी फाइनेंसली भी द जो प्रोसेस आप फोलो कर रहे हैं किसी भी बिजनस को करने के लिए वो प्रोसेस आपको बार-बार बदलना पढ़ सकता है आप धनका लेंदेन कर रहे हैं या किसी भी प्रकार की सर्विस दे रहे हैं तो आप पैसा ले रहे हैं तो वो जो प्रोसेस है वहां भी काफी असर पढ़ सकता है सनी और बुद्ध का यूती है तो इस यूती से ज़्यादा कुछ आपको एक्सपर्ट नहीं करना चाहे ये यूती जैसे जैसे आपकी उमर बढ़ती जाएगी वैसे वैसे अपना प्रभाव ज्यादा दिखाती जाएगी और उसके रिजल्ट ज्यादा अच्छ जाएगी जातक कि परक्ने की छमता सोचने समझने की नरने लेने की एनलेसिस करने की छमता या बहुत ही डीपली सोचने की छमता बढ़ती जाएगी तो ये यूती का परिणाम और प्रभाव बहुत कुछ डिपेंड करता है कि आपके चार्ट में सनी और बुद्ध की यूत कौन से भाव में बन रही है, क्या इस यूती को ब्रस्पती जैसे ग्रह का एस्पेक्ट मिल रहा है, अगर ब्रस्पती जैसे ग्रह का एस्पेक्ट मिल रहा हो, अगर दोनों अच्छे हैं तो निस्सिती इस यूति के प्रिणाम काफी ज़्यादा अच्छे रहेंगे फिर आपको बिजनस में या अपने काम में सफलता हो सकता है थोड़ा लेट मिलेगी लेकिन जो सफलता मिलेगी वो काफी दर्ड होगी, काफी अच्छी सफलता होगी वो तो ये कुछ परिणाम आ सकते हैं आपके चार्ट में जब भी सनी और बुद्ध का युती हो